This is Manish, welcome to SIR CLASSES. Subscribe करें SIR CLASSES को, प्रेस करें बेल आइकन को ताकि सही समय पर आपको वीडियो मिल सके। Today I am going to start learning as a process and as an outcome. It's a very important for all teaching exam. तो इसमें हम बात करेंगे learning का प्रोसेस और उसका आउटकम, और इसमें हम देखेंगे कंसेप्ट जो होता है cognitive process and socio culture के बेस पर हम लोग learning का दोनों को डिफाइन करेंगे। ये सारे एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि बच्चों को जब हम सिखाते एज अ लर्नर और learning, it's a very important. Okay, तो इस वीडियो को आप अंत तक देखना और प्लीज, अ, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलना। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, आज हम फिर वीडियो लेकर आ चुके हैं learning as a process and learning as an outcome के साथ। इसमें हम बात करेंगे learning के बारे में, उसकी मीनिंग देखेंगे हर एक साइकोलॉजिस्ट के अनुसार, हर्लॉक, मर्फी, वॉट्सवर्थ के अनुसार। फिर हम लोग बात करेंगे इसका नेचर क्या होता है learning का। क्या learning बिहेवियर में चेंज होना ही कहलाता है? क्या learning परमानेंटली चेंज बिहेवियर है? इस सभी चीजों पर भी हम लोग डिस्कस करेंगे आज के वीडियो में और बात करेंगे जो पॉपुलर जो साइकोलॉजिस्ट हो गए, जैसे कि वाइगोत्स्की हो गए, फिर उसके बाद हम लोग बात करेंगे पियाजे हो गए, तो उनका भी डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं पहले मीनिंग से कि what is the learning. Question यहाँ अराइज होती है, जो learning एक ऐसी जो मतलब प्रोसेस है जो कह सकते हैं कि ये एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है learning चैप्टर, और ये टोटल एग्जाम जितने भी टीचिंग एग्जाम्स होती हैं उसमें पूछे जाती है। तो इसको हमें काफी अच्छे से देखना होगा और आप लोग भी इस वीडियो को अंत तक देखना ताकि आपको पूरी कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके। तो कंसेप्ट को क्लियर करने के लिए पूरी वीडियो को अंत तक देखना होगा, ठीक है। और अपने फ्रेंड के साथ इसको वीडियो को शेयर भी करना, लाइक भी करना, लाइक तो एक बनता है ना। तो चलते हैं, बात करते हैं अब learning. What is the learning? तो learning क्या होती है? तो learning is the not something that take place within the boundary of classroom. Learning का मतलब ये नहीं होता है कि हम एक क्लासरूम, एक स्कूल, एक बाउंड्री के अंदर ही सीखेंगे। Learning is the take place anywhere, any time, from anyone, है ना। किसी से भी, कभी भी, कहीं भी क्या कर सकते हैं हम लोग, सीख सकते हैं। तो एक्चुअली हम लोग मान लेते हैं ट्रेडिशनल इंडियन जो लिटरेचर है या उसके अनुसार हम देख सकते हैं कि learning क्या होता है। तो जब मान लेते हैं कोई टेक्नोलॉजी नहीं थी तो उस समय स्टूडेंट जो भी थे वो कैसे गेन करते थे, एक लर्नर कैसे लर्न करता था चीजों को। तो learn from trees, mountains, river, insect, यानी नेचुरल फेनोमिना, नेचुरल थिंग्स से क्या करते थे लोग, सीखते थे। तो वो चीज हम जानते हैं कि learning के कोई, अ, सीखने की एक सीमा नहीं होती है, learning का कोई, अ, मतलब एक बाउंडेशन नहीं होती है। Learning कभी भी, कहीं भी और किसी से भी सीखा जा सकता है। अब बात करते हैं हॉर्लॉक जी ने क्या कहा 1942 में, उनका जो कोटेशन उन्होंने जो बोला था कि learning is development that comes from exercise, okay, and, and efforts Through learning children acquire competition in competence in using their hereditary resources. तो हरलॉक ने कहा था कि learning एक डेवलपमेंट की पार्ट्स है और वो एक्सरसाइज और एफोर्ट वगैरह से आती है। हम लोग जितना <clears throat> डूइंग करते हैं, मतलब कुछ करते हैं, उतना हम लोग सीखते हैं, ठीक है। मर्फी के अनुसार देखते हैं कि the term learning cover every modification in behaviour to meet environmental requirement. Murphy ji ने कहा था कि भाई learning एक ऐसी प्रक्रिया है जो हमारे बिहेवियर में मॉडिफ-, मॉडिफ-, हमारी बिहेवियर को मॉडिफाई करता है। दूसरी चीज किसके अकॉर्डिंग, एनवायरमेंट की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग क्या करता है, हमारे बिहेवियर को मॉडिफाई करता है। वर्ड्सवर्थ के अनुसार अगर 1940 में देखा जाए तो any activity can be called learning so far as it develop the individual in any respect, good या bad, and makes him alter behaviour and experience, ठीक है, और different from what they would otherwise have been. तो उन्होंने बोला कि learning जो होता है कोई भी एक्टिविटी कह सकते हो, किसी भी एक्टिविटी से हम लोग सीख सकते हैं, या तो कुछ सीखना का मतलब होता है कि बुरा भी सीख सकते हैं, अच्छा भी सीख सकते हैं, लेकिन हमारे बिहेवियर में क्या करता है वो चेंज कर देता है, ठीक है। तो इस जैसे ह्यूमन बिहेवियर्स में क्या होता है, कुछ नेचुरल फिनोमिना होता है कि जैसे बच्चा जन्म लेता है तो वो क्या करता है, baby can suck milk from its mother breast as soon as it's born. तो इस टाइप की कैपेबिलिटी को इंस्टिंक्टिव बिहेवियर कहते हैं, ठीक है। तो ये जो बिहेवियर ही या she has to make certain adjustment in various situation of life, Therefore, he has acquired various habit, knowledge, attitude and skill, etc. Acquisitions of all these things is called, uh, learning. It means that learning is not acquired by birth, but is the process of acquiring competition. कह सकते हैं कि आप बात करोगे कि अगर learning देखा जाए तो ये इंस्टिंक्ट बिहेवियर है। तो बिहेवियर जैसे बेबी जो सकिंग करना जानता है पहले से, आई का ब्लिंक करना, फिर चीजों को ये तो, तो बेबी का सक करना learning नहीं कहला सकता है, ठीक है। Learning का मतलब होता है कि हमारा एक क्या होना चाहिए, गोल होना चाहिए, ठीक है। हमारा एक आ, मतलब सीखने की जो, आ, जो चेंजेस हो हमारे बिहेवियर में जो चेंज आ रही है ना, वो मतलब या तो परमानेंटली चेंज हो या टेम्पररी चेंज, लेकिन चेंजेस जो होता है वो परमानेंटली होनी चाहिए। तो टेम्परेरी चेंज जो होता है वो learning नहीं कहलाते, परमानेंट चेंज को हम learning कह सकते हैं, जो हमें मॉडिफाई करता है, हमारे बिहेवियर को क्या करता है, मॉडिफाई करता है। तो ये सभी चीजें जो होती है, जो learning जो होता है इसको हम लोग नेचर में डिस्कस करेंगे कि learning एक यूनिवर्सल एंड कंटिन्यूअस प्रोसेस है। तो अभी हम देखते हैं कि learning क्या नहीं होता है। तो learning is not acquired by birth, ठीक है ना। Learning कोई जरूरी नहीं है बर्थ से, but is not, but is the process of acquiring competence by using hereditary resource. Temporary change होता है बिहेवियर में, जैसे ड्रग्स या फिर किसी चीजों, जैसे हम लोग हाथ में जब नीडल्स, अ, क्या हो जाता है, गड़ता है, तो इसके वजह से हमारे जो बिहेवियर में चेंजेस, हमको दर्द होता है, आई का पलक का झपकना, ये सभी learning नहीं हो सकता है। Temporary change is behaviour it not learning. Okay, और learning का मतलब ये भी नहीं है कि सिर्फ हमारे गुड चेंजेस, मतलब हमारे बिहेवियर में गुड चेंजेस जो हो रहे हैं वो learning कहलाएँगे, और बैड चेंजेस जो होते हैं वो learning नहीं। दोनों, दोनों चेंजेस को learning कह सकते हैं, यानी बैड चेंजेस हो, यानी modification by acquiring bad things comes under learning, या फिर good things comes under learning. Okay, now and we are saying that according to Smith 1962, he said that learning is the acquisitions of new behavior, या फिर strengthening या weak, weakening of old behavior as the result of experience. तो learning ये भी हो सकता है कि learning अगर हम नई चीज सीख रहे हैं तो हमारे जो पहले का जो बिहेवियर है वो हमें कहीं ना कहीं हेल्प करता है नई बिहेवियर को सीखने में। अब इस पॉइंट को जानना है, जाने कि behaviours not attributable to learning, इसका मतलब होता है कि जो व्यवहार होता है वो learning का कारण नहीं होता है। तो कैसे, हाउ, तो इस पॉइंट को क्लियर करते हैं। हमने क्या पढ़ा प्रीवियस सेक्शन में कि वी हैव डिस्कस कि learning यानी learning क्या होती है कि मॉडिफिकेशन, अ मॉडिफिकेशन या change in behaviour is called learning. ठीक है ना, हम लोगों ने यही जाना। लेकिन there are some types of behaviour which are due to one और मोर अदर, यानी वन और other kind of modification, these are not termed as learning. जैसे कि when a pin picks, uh, uh, pricks our finger, we withdraw it from with pin. Similarly when a very bright light falls on eye, है ना, तो ये सभी चीजें जो होती है, मान लेते हैं कि हमारे हाथ में जब पिन चुभता है तो चुभने के बाद वो हम लोग, अ, चेंजेस आता है बिहेवियर में, तो वो सभी learning नहीं होता है। फिर उसके बाद when a very bright light falls in our eyes and we immediately close our eyelids, तो अ, अ, जो ब्राइट लाइट्स के वजह से हमारा जो पलके होते हैं वो झपक जाते हैं, तो ये भी learning नहीं कहलाएगा। तो such behavior is instant and we even do not feel that we are putting in any special effort. This behavior does not fall under the learning category. Rather these are called reflex action. ठीक है, ये सभी एक्शन हो रही हैं जो एक नेचर, नेचुरल है और रिफ्लेक्स एक्शन है। ठीक है, दूसरा हम एग्जांपल है, there is another category of behavior commonly known as biological instinct. जैसे कि a child start crying when he or she feels hungry. जब, जब बच्चा भूखा रहता है तो चिल्लाता है, रोता है। We feel like resting when tired. जब हम थके रहते हैं तो हमें आराम की जरूरत होती है। We are attract towards opposite sex. हम लोग क्या करते हैं कि जब मान लेते हैं कि हम लोग अपोजिट सेक्स के प्रति अट्रैक्ट होते हैं, सच बिहेवियर इज नेचुरल, ये सभी नेचुरल है, आर नॉट लर्न, इसको हम लोग सीखे नहीं है, इस, ये नेचुरल बिहेवियर है। Therefore we do not call it learned behaviour. Okay, तो ये learning नहीं कहलाएगा। अब हम बात करेंगे nature of learning के बारे में। इसको काफी इंपॉर्टेंट है, आप इसको देखेंगे कि नेचर क्या होनी चाहिए learning का, तो इस चीजों को हम लोग देख लेते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट को जब हम डील करेंगे कि learning क्या, तो learning is a process and not a product. इसका मतलब क्या हो कि learning एक प्रोसेस है और, और एंड नॉट अ प्रोडक्ट। कैसे? Learning is a fundamental at life long process. Learning हम तब तक सीखते हैं जब तक हम डेथ ना कर जाएं, ठीक है, हमारी बिहेवियर में चेंजेस आती है तो। लेकिन attribute, sorry, attitude, fears, gestures, motor skills, language skills, ये जो है ना, ये प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट ऑफ learning है। तो ये learning का, ये they are not learning, okay. तो उसके बाद बात करते हैं कि learning is purposive या गोल डायरेक्टेड। तो learning जो होता है वो कैसे एक गोल डायरेक्टेड होता है। तो पहला बात करते हैं learning is not a aimless. अगर जो लर्न कर रहे हैं किसी चीज का तो वो एम होता है, विदाउट एमलेस उसको learning आप नहीं कहोगे। All true learning is based on purpose. जितने भी learning होता है उसका पर्पस होता है। We do not learn anything and everything that comes in our way in haphazard manner, है ना, रैंडमली जिसको मैनर बोलते हैं, ठीक है। However some expert argue that something learning is unintended. कहने का मतलब है कि learning क्या है, एक learning is not aimless activity, it is the aimful activity, okay. जितने भी हम लर्न करते हैं चीजों को तो उसका क्या होता है, एक ट्रू पर्पस होती है, एक ट्रू फैक्ट होती है, है ना। जो भी we do not learn anything everything that comes in our way, मतलब learning क्या होता है कि एक रैंडमली चीजें नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि आप इसको ग्रेजुअली सीख सक-, सीखते हैं हम लोग, एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है learning, एक ग्रेजुअली प्रोसेस learning है, रैंडमली यानी हैफाजर्ड मैनर नहीं है। चीजों को हम लोग कंटिन्यू सीखते हैं, ऐसा नहीं है कि कोई भी चीज अचानक आ जाएगी हमारे लाइफ में और सीख लिया, ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है। कह रहा है नेक्स्ट पॉइंट जो है कि learning जो होती है it is generally involve some degree of permanence. इसका मतलब हुआ कि activity bringing temporary change in behaviour and not lasting, ठीक है, do not come under learning, okay. Next point बात करते हैं कि learning is universal and continuous. तो learning एक जो होती है एक यूनिवर्सल और कंटिन्यूअस होती है। Every creature till it life learns in human beings, it not restricted any particular day. तो जितने भी क्रिएचर्स होते हैं, जीव जंतु होते हैं, उसमें जनरली ह्यूमन बींग्स की हम बात करेंगे। ह्यूमन बींग्स ये इट इज नॉट रिस्ट्रिक्टेड, कोई रेस्ट्रिक्टेड नहीं होता है, सीखने का कोई सीमा नहीं होता है, या फिर कोई सेक्स के अकॉर्डिंग हम लोग उसको डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते हैं, रेस के अकॉर्डिंग उसको हम लोग डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते, कल्चर, मतलब एक कह सकते हैं कि learning का कोई बाउंडेशन नहीं होता है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं कि learning prepare for adjustment. Learning हमें एडजस्ट करने के लिए तैयार करता है कि किसी भी सिचुएशन में हम एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये सभी चीजें की बात इसमें डिस्कस किया गया। दूसरी बात करते हैं learning is a comprehensive. इसको मतलब बताया गया है कि the scope of learning is spread over the each and every dimension of life. It is a very comprehensive process which cover all domains, है ना, लाइक that cognitive, है ना, अफेक्टिव, है ना, साइकोमोटर ऑफ ह्यूमन बिहेवियर। तो ये होता है learning is a comprehensive.
तो आगे हम बात करते हैं कि नेक्स्ट पॉइंट जब डील करेंगे तो इसमें बोला जा रहा है कि learning, learning is change in response और बिहेवियर में बी फेवरेबल और अनफेवरेबल। तो learning जो है, जो बिहेवियर में जो चेंज हो सकता है आता है वो फेवरेबल भी हो सकती है या अनफेवरेबल भी हो सकती है। Learning leads to change behavior, but this does not necessarily mean that the change always bring about improvement या पॉजिटिव डेवलपमेंट। Learning जो बिहेवियर चेंज हो रहा है इसका मतलब ये थोड़ी होता है कि हमेशा इंप्रूवमेंट भी करे, इंप्रूवमेंट नहीं भी कर सकता है, हम लोग डिक्रीज भी कर सकते हैं या फिर पॉजिटिव नहीं भी हो सकता है, वो क्या हो जाता है नेगेटिव भी जा सकता है। तो ड्रिफ्ट भी हो सकती है और नेगेटिव साइड भी जा सकती है। तो ये सभी मतलब चेंज हो रहा है, मतलब चेंज होना ही learning है। यानी learning is organizing experience. Learning involves all those experience that train of individual right from birth which help her him produce change in behaviour. Okay, next हम बात करते हैं कि instinct and reflex are not learning. I had already discuss, okay, कि जितने भी होते हैं कि जो instinct and reflex are not learning, like that infant sucking behaviours, blinking at bright lights can not be attribute to the learning. तो नेक्स्ट हम बात, learning ये भी नहीं है, learning does not include change in behaviour like that on account maturations. Okay, मतलब हमारी जो मैच्योरिटी यानी uh, के बेस पर या फिर फैटिग थकावट के बेस पर, इलनेस, ड्रग, इस सभी के बेस पर जो चेंजेज आती है वो सभी को भी हम learning नहीं कहेंगे, ठीक है। And now discussing about next, uh, topic, learning process. How the learning process, we can say that in simplest relationship between learning process and outcome has been summarized by, uh, Bauer and Hilgard in 90. Learning as a process is to its result as acquiring is to a possession as painting is to picture, but painter differ. They have diverse experience, use different painting technique and thus produce quite different pictures. We can say that कि अगर एक पेंटर क्या होता है कि अगर पेंटिंग बनाता है, चाहे एक बहुत सारे पेंटर मिलकर एक पेंटिंग को क्या करते हैं, रेडी करते हैं। तो रेडी करने से पहले जो पेंटिंग बनाने में बहुत सारे पेंट लगते हैं, बहुत सारे कंसेप्ट लगते हैं, आइडियाज लगते हैं, मटेरियल्स लगते हैं। तो ये सभी क्या है, एक प्रोसेस है, प्रोसेस है, उसके बाद जो उसका रिजल्ट आता है वो आउटकम हो जाता है। दूसरी एग्जांपल लेकर हम आपको सिंपली समझा रहे हैं कि learning में और क्या एक हो सकता है। Learning जो हो सकता है, learning is a process may be Defined defined as in series of actions change that directly impact the learning outcome. तो ये क्या सीरीज सीरीज ऑफ एक्शन, यानी जो एक्शन आप कर रहे हो प्रोसेस में वो सीरीज हो सकती है और जो डायरेक्टली क्या करता है, इंपैक्ट करता है आउटकम पर। ओके, अब नेक्स्ट हम बात करते हैं कि learning the definition used here will be limited to the process related. Suppose कि आपको सहयोगी कर सकता है, आपको सीखने में एसोसिएटिव learning हो सकती है, कोई मतलब प्रोसीड्यूर learning हो सकती है, यानी प्रयोग करके हम लोग सीख सकते हैं, और प्रयोग इंडक्टिव हो सकती है रीजनिंग, ये सभी चीजें हो सकती ये सभी तीनों चीज मिलकर क्या करता है, फिर इसको बोल सकते हैं मेटा कॉग्निटिव स्किल डेवलप करता है, ठीक है, जो मतलब जिसमें बहुत ज्यादा मेटा कॉग्निटिव बोल सकते हैं आप कि ज्यादा इसमें मेंटल का प्रयोग होता है, बड़े स्केल पे इसको हम लोग क्या करते हैं, प्रोसेस करने लगते हैं, ठीक है। तो एक इसमें मेटा कॉग्निशंस में क्या होता है कि हम जो भी की चीज पहले से जान रहे हैं उसमें न्यू आइडियाज, न्यू स्किल्स को ऐड करते हैं, न्यू एप्लीकेशन को यूज करते हैं। तो ये सभी चीजों में क्या होता है कि हम बात करते हैं कि डिफाइनिंग द प्रॉब्लम और goal into own words, developing a plan, attain the goal, एक एम गोल है ना सेट करके क्या करते हैं, एग्जीक्यूट करते हैं, executing the plan, monitoring progress, summarising integration result. यानी मेटा कॉग्निशंस में आप बोल सकते हो कि एक से ज्यादा स्किल को क्या करते हैं, यूज करते हैं, उसको प्रोसेस करते हैं, ठीक है। और सीखने में, जो सीखने में बहुत सारे स्किल्स लगना, आइडियाज लगना, है ना, उसको मॉनिटरिंग करना, ये सभी प्रोग्रेस को, ये सभी मेटा कॉग्निशन। एक सिंपल एग्जांपल लेते हैं कि जैसे हम मान लेते हैं कि जब कार सीखना, कार को मान लेते हैं दिमाग ये सीखने के लिए सोचते हैं, कार ड्राइव करने के लिए सोचते हैं, तो उस कंडीशंस में क्या होता है, पहले हमारे दिमाग में एक आइडिया आती है, आइडिया आने के बाद उसके अनुसार जो जो उस आ, कार में लगते हैं सीखने में के ड्यूरेशन, जैसे एक कार चाहिए, एक सिखाने वाला एक हमारा मेंटर होनी चाहिए, है ना, इंस्टीट्यूशन होना चाहिए, है ना, ये सभी चीज़ों को देखते हैं। पहले वो बताता है हमें कि ये क्लच है, ये गियर है, ये ब्रेक है, उसके बाद वो धीरे धीरे हमें जब turn turn left, turn right, ये सभी चीज बताता है, सिग्नल को भी बताता है। ये सभी जानने के बाद फिर हम लोग क्या करते हैं, एक चीजें, ये सभी चीजें प्रोसेस में आ रही है, लेकिन ये सभी चीजें के बाद जो हमारा आउटकम होगा, जो फाइनली बिना बताए हम लोग ऑटोमेटिकली हम लोग लेफ्ट रहेगा तो लेफ्ट मूव करेंगे, राइट रहेगा तो राइट करेंगे, मूव करेंगे कार को, सिग्नल रेड रहेगी तो रुक जाएंगे, ग्रीन रहेगी तो चल देंगे, इस तरह से हमें ऑटोमेटिकली वो सीख जाते हैं, तो वो आउटकम हो गया। लेकिन इसके पहले जो हमारी जितने भी प्रोसेस हुआ वो प्रोसेस learning और प्रोसेस हुआ। ओके, तो learning ऑफ आउटकम ये हो, the outcome of learning has the name imply refer that learners walk away with a form of learning task, है ना। तो चीजों को यहाँ पर देख सकते हैं। The declarative produce distinguishing fundamental learner will usually acquire to some degree new knowledge, new skills, है ना। Further more refinements refinements are made within each of these two category. Declarative knowledge can be added by complexity from propositional knowledge to schemata, collection of related, uh, propositions to mental models collections, इसे भी देख सकते हैं आप। Uh, similarly, knowledge can be added from simple rules to productions to skills collection related productions, automatic skills, ये सभी आ जाते हैं, ठीक है। अब, uh, इसमें बहुत सारे टर्म हो जाते हैं, डिक्लेरेटिव नॉलेज आउटकम्स, ओके। तो it is the basic unit, okay, it is the basic unit of knowledge, okay. A single isolated postulate that is gasoline serves as a fuel for automobile. एक स्कीमा बनता है, schema is an interconnected set of related prepositional and concept defining a situation. Fuel is combustible, spark plugs convert electrical. तो ये सभी चीजें देख सकते हैं। The most organized declarative models, highly organized set related preposition concept and rules representing sums integrated system, easy fuel lines feed gas line to the area of the spark plug. Spark plug receive energy from the distributor or electronic ignitions causing spark to occur. The spark ignite the fuel causing and the, uh, the explosions, okay, the explosions, uh, drives the posi-, pistons down under the descending piston drives another pistons up. ये सभी चीजें एग्जांपल से है, ठीक है, आप देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम बात, and now I am saying pro, uh, procedural skills of outcome. Procedural का मतलब होता है प्रक्रियात्मक, ठीक है। A rule is the basic unit of actions. तो ये रूल जो होता है एक्शंस का बेसिक यूनिट होता है, representations, conditions, action pair. The conditions may be defined in term of cognitive या perceptual states, while the actions may be cognitive या motor. That is example देख लेते हैं, if you are driving and want to turn left, जो मैंने बताया ना, तो ये सभी चीजें डिस्कस कर दिए हैं, आप इसको नोट्स के रूप में नोट डाउन कर सकते हैं पॉज करके वीडियो को, ठीक है। तो a skill is collections of related rules and can be cognitive, perceptual और motor, that is driving a car in a traffic. Finally a skill may be became automatic skills. तो ओनली आफ्टर कंसिडरेबल प्रैक्टिस, ये सभी ऑटोमेटिक स्किल कैसे आएगी, तो कंसिडरेबल प्रैक्टिस से आएगी, है ना, और फिर इसको हम लोग यूज करेंगे ये सभी स्किल्स को। तो ये सभी को आप नोट डाउन कर लेना, ठीक है, ताकि आपको नोट्स जो भी बीएड जो भी एग्जाम दे रहे हैं उनको फायदा करेगा, ठीक है। तो आगे हम बढ़ते हैं, इसमें अब बात करेंगे socio culture, okay, socio culture process of learning, ठीक है। अरे तो ऐसे भी लियो वाइगोत्स्की के अनुसार देख सकते हैं कि आप रशियन साइकोलॉजिस्ट हैं, वो सोशियो कल्चर का ये थ्योरी दिए थे और बोल सकते हैं कि इन्होंने इनकी जो सबसे कम एज में 37 के ट्यूबरक्लोस 37 में ही ट्यूबरक्लोसिस से मृत्यु हो जाती है, ठीक है। और ज-, इनका जो मतलब थिंकिंग एंड स्पीकिंग जो इन्होंने किया था 1930 में ही लिखा था, लेकिन 1978 में पब्लिश्ड हुआ था हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ने इसका, क्योंकि बीच में इतना टाइम लगने के पीछे कारण था ना कि उनका जो थ्योरी पेपर था गुम होने की वजह से मिल नहीं रहा था, तो बाद में मिला। उसके बाद, अ, बहुत सारे कंसेप्ट को उनके सहयोगियों ने बनाया और चीज़ों को मिलाकर 1978 में पब्लिश किया गया था, ठीक है। जो सोशियो कल्चर जो, अ, learning था, ये जो थ्योरी था ये अपॉन द आइडिया बेस्ड किस पर था, upon the idea that learner environment play a pivot, pivotal role in his learning development. According to Vygotsky का मानना था कि, अ, learning process actually involve three key themes, culture, इन्होंने तीन cultural language and the zone of proximal development, okay, culture, language and zone of proximal development, इस पर इन्होंने बात किया था। तो इनके अनुसार अ, कल्चर क्या था, देख इन्होंने कल्चर के बात कही थी, तो कल्चर में देखे थे कि Vygotsky suggest that culture are actually formed through the use of tools and symbol and that this key distinction is what difference, uh, differentiate the human race from that of animal. इन्होंने बोला Vygotsky suggest the culture are actually formed through the use of tools and symbols, okay. और इन्होंने बोला कि that this key distinction is that, uh, what differentiate the human race and animals. तो यही जो कल्चर डेवलपमेंट या सिंबल्स या टूल्स होती है जो ह्यूमन और ह्यूमन, uh, ह्यूमन और एनिमल में डिफरेंशिएट करता है। उसके बाद इंटेलिजेंसी की इन्होंने बात की कि intelligence is achieved when a learner can internalize the tools that are being provide the culture itself, okay. उसके बाद उन्होंने बोला कि when the tools of a culture involve and emerge evolve and emerge, the learner's ability to grow as individuals and increase their knowledge base is broadened, okay. As such, according to the socio-cultural learning theory, it is important for instructor to understand the human mind from the historical point of view as well as cultural ones, okay. इन्होंने बात किया लैंग्वेज का, तो लैंग्वेज क्या था, तो according to socio culture learning theory की इसमें language is direct result of the symbols and tools that emerge within the cultures. उसके बाद इन्होंने बात कही कि एन इंडिविजुअल इज, हम लोग सोसाइटी से बहुत सारी चीज़ें सीखते हैं। इनका मानना था कि कुछ भी हम लोग सोसाइटी से ग्रुप में जितनी तेज़ी से हम लोग सीखते हैं ना, वो हम, आ, वो, वो, वो कहीं खुद से नहीं सीख सकते, इनका ये मानना था। इन्होंने this aspect of socio culture learning theory realise upon the idea that learner go through three stages of speech of development. First जो था, they engage in the social environment which is known as socio speech and begins at the age of 2। यानी सोशियो स्पीच की इन्होंने बात कही थी जो दो, अ, जो स्टार्ट 2 साल में हो जाता है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि, अ, इंगेज, बच्चे अपने आप में इंगेज हो जाते हैं, लर्नर्स इंगेज हो जाते हैं अपने आप में, जिसको सोशियो स्पीच कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट इन्होंने प्राइवेट स्पीच की बात कही थी, ये काफ़ी फेमस था प्राइवेट स्पीच इन्हीं का, यानी बच्चे अपने आप में बात करने लगते when learner voice the thought aloud and begins at the age of three, ये थ्री साल में क्या हो जाता है, स्टार्ट हो जाता है। The last in inner speech, okay, इसमें बोला गया था कि which take form idea that remain with our minds and directly impact our behaviour. ये जो होता है ये आइडिया से लिया जाता है एंड इसको जो आ, हमारा रिमेन्स विद इन माइंड्स होता है, डायरेक्टली इम्पैक्ट करता है हमारे बिहेवियर थॉट पर, and begins at the age of seven, ये सात साल में। जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट, जिसको जेपीडी के नाम से भी जानते हैं। जेपीडी में यही कहा गया था कि दिस इज द गैप या फिर distance that exist between a learner possible educational development which is determined through problem solving activity and the development that actually take place. This is exceeded when learner are asked engage problem solving. इसमें बात कही गई थी कि जेपीडी में कि बहुत सारे प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड जो होता है कि अकेले एक लर्नर जब खुद से सॉल्व करता है अकेला बैठकर तो वो नहीं सॉल्व कर पाता है, तो क्या होनी चाहिए, तो फिर ग्रुप में जब वही प्रॉब्लम को सॉल्व करता है एक साथ बहुत सारे लोग मिलकर एक क्वेश्चंस पर सॉल्व करते हैं तो उसमें जो वो तेजी से सीख सकता है बच्चा। This is assess, this assessment, this assessment is based upon a spectrum wherein what learners are capable doing without any assistance is at one end of the spectrum and what they can do while being assisted the, यानी एक इसमें जेपीडी में क्या होता है, असिस्टेंट की जरूरत होती है। असिस्टेंट का मतलब सहयोगी की जरूरत होती है। सहयोगी से जो जितना हम लोग जल्दी सीखते हैं उतना आई थिंक अकेला नहीं सीख पाते हैं, ऐसा वाइगोत्स्की का मानना था। कॉग्निटिव की बात करते हैं तो कॉग्निटिव तो हम लोग जानते हैं कि कॉग्निटिव एक्चुअली दिया गया था पियाजे के द्वारा, cognitive development, cognitive learning development. तो ये जो है ना, it is the style of learning that focus more on more effective use of the brain. ये मतलब ब्रेन को ध्यान में रखकर उस चीज़ों को बताया गया है। कॉग्निटिव क्या होता है? Cognitive is the mental process, okay, of gaining knowledge and understanding through the sense. हम लोग चीज़ों को मेंटल uh, प्रोसेस से है ना सीखते हैं और हम लोग जो अंडरस्टैंड करते हैं वो सेंस के अकॉर्डिंग, एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग और थॉट के अकॉर्डिंग, ओके। हमारे सेंस, एक्सपीरियंस और थॉट हमें कॉग्निशन यानी मेंटल डेवलपमेंट या कॉग्निशन डेवलपमेंट में हेल्प करता है। कॉग्निटिव learning जो होता है इसमें मर्ज कॉग्निशन जो थ्योरी बताया गया, different process involve learning effectively, यानी प्रोसेस जो होता है अलग अलग प्रोसेस अलग अलग स्टेज में अलग अलग चीजें होती है। Cognitive learning process aims to chart the learning process for optimal thinking, understanding and retention what we learn. इसमें यही सब चीजें बताई जाती है।
इसमें ये भी बोला गया था कि when you master the fundamental cognitive learning it becomes easy to maintain a life long. अगर हम लोग बेसिक कुछ अच्छे से सीखते हैं तो हमारा जो आने वाला जो learning प्रोसेस या फिर जो आने वाला स्टेज होता है वो काफ़ी ईजी हो जाता है। Not only can this strategy make you better learner but they can make you more likely to excel, और लाइफ लॉन्ग तक आप अच्छा रहेंगे ऐसा कहा जाता है। With cognitive learning strategy you can become a powerful public speaker. अगर COGNITIVE LEARNING STRATEGY मतलब आपका अच्छा है, कह सकते हैं कि अगर कॉग्निशन यानी मेंटल डेवलपमेंट आपकी अच्छी हुई है तो वी कैन से डैट कि you can become a powerful public speakers. And now a visionary leaders और अ मोटिवेटेड लर्न टीम प्लेयर, एंड आप मोटिवेट कर सकते हैं या फिर एक लीडर बन सकते हैं ग्रुप का, कह सकते हैं ऐसे। और organising achieve its goals and objective, और आप गोल जो आपने सेट कर रखा है उसको आप जल्दी क्या कर सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं। एलिमेंट्स ऑफ COGNITIVE LEARNING, तो इस the following factor fundamental of the COGNITIVE LEARNING process. तो देख लेते हैं, तीन एलिमेंट की बात करेंगे हम लोग, कंप्रहेंशंस की बात करेंगे, मेमोरी की बात करेंगे, एप्लीकेशंस की बात करेंगे, ठीक है। तो पहला हम लोग देख लेते हैं कि कंप्रहेंशंस क्या होता है। ओके, तो COGNITIVE LEARNING इसमें बात करता है COGNITIVE LEARNING में कि स्ट्रैटेजी, जो हमारी स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, एम्फेसाइज कंप्रहेंशन, हम एम्फेसाइज करता है कंप्रहेंशंस को। You need to understand the reasons, है ना, understand the reasons for learning the subject first place and your role knowledge play in your work. Okay, memory में होता है कि COGNITIVE LEARNING discourage role learning where you cram materials. Cram जो होता है ना कि जैसे हम लोग चीज़ों को, बड़े बड़े चीज़ों को क्या करते हैं कि रटना, मतलब बड़े बड़े चीज़ों को शॉर्ट टर्म में आ, आ, पेश कर देना, यानी उसको बता देना, मेमोराइजिंग जिसको हम लोग बोलते हैं क्रैम, ठीक है। In COGNITIVE LEARNING the goal is understand the subject and deeper level, है ना। तो हमारे गोल जो होता है वो उसको हम लोग जानते हैं और हम लोग सब्जेक्ट को डीपर वे में और उससे हम अचीव करने की कोशिश करते हैं। This creates an immersive effect that helps recall and improve your ability to relate new knowledge to past information. Application की बात करते हैं तो COGNITIVE LEARNING strategy encourage you to reflect on the material and how to apply it current and future situation. With this, you develop improved uh, problem solving skills, critical thinking skills and visionary leadership traits that can help you see things, है ना। इसका बेनिफिट बेनिफिट देख लेते हैं। तो बेनिफिट में क्या हो जाता है, पहला जो है आपका इनहेंस कंप्रहेंशन इनहेंस करता है, इंप्रूव प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स को करता है, फिर बूस्ट कॉन्फिडेंस को बूस्ट करता है, इनकरेज कंटिन्यूस learning को। जब मान लेते हैं कंप्रहेंशन इनहेंस होगा तो हमारी प्रॉब्लम सॉल्विंग इंप्रूव होगी, और जब प्रॉब्लम जो भी आ रही है उसको अगर हम सॉल्व करना सीख जाएँगे तो हमारे कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा, बढ़ेगा, और कॉन्फिडेंस जब बूस्ट होगा तो हमें कुछ सीखने में और ज़्यादा सीखने में इंटरेस्ट लेंगे। ओके, COGNITIVE LEARNING का कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। ओके, COGNITIVE LEARNING का बात करते हैं तो पहला जो तो इम्प्लिसिट learning हो जाता है। Implicit does not involve an active intention like Gain knowledge such as talking, walking, eating and other things you learn without conscious thought, है ना। कॉन्शियस थॉट के बिना ये सब हम लोग सीख सकते हैं। For instance you may learn to type without looking at your keyboard. Explicit learning में क्या होता है, ये सभी आपका कॉग्निटिव का एग्जांपल है। Explicit learning when you deliberately seek knowledge you are learning explicitly, it involve attempting became proficient and new skills और प्रोसेस वाइटल योर वर्क, है ना। Going back to school for mother study. फिर मीनिंगफुल learning क्या होता है, meaningful learning occurs when a person related new knowledge with past information and experience. नए नॉलेज में जो होता है हम लोग पहले जो सीख चुके होते हैं उसको ओल्ड नॉलेज को यूज करते हैं। अब बात करते हैं कोऑपरेटिव एंड कोलाबोरेटिव learning का बात करते हैं, तो इसमें when you learn new process as a group और टीम एट वर्क, यानी you learn a new process as a group या team at work, you are doing cooperative learning, मतलब कोऑपरेशन से सीखते हैं। डिस्कवरी learning मतलब खोज, है ना, you learn through discovery when you active seek new knowledge, if you enjoy researching new concept and new process, think deep. Next बात करते हैं हम चीज़ों को think deeply about subject that are not your primary area of specialization, adapt new information to our work, you are practicing discovery learning. For example you may learn more information about a new workflow app professional are talking about in your industry. Emotional learning होता है, this cognitive strategy help people learn emotional intelligence and other aspect of controlling the emotions, understanding. ये सब आप नोट्स बना सकते हो, ये सभी चीज़ें हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। कॉग्निटिव learning में एक्सपेरिमेंट एक्सपेरिएंटियल learning होता है, people often learn based through experience से हम लोग मतलब एक्सपीरियंस से हम लोग क्या करते हैं, सीख सकते हैं। तो ये सभी सभी कॉग्निटिव ऑब्जर्विंग ऑब्जर्वेशन से हम लोग सीख सकते हैं। Cognitive learning strategy involve imitation, imitation is the effective learning tool. Imitation मतलब होता है किसी को देखकर कॉपी करना, सीखना, है ना। तो ये सभी चीज़ें हम लोग सीख सकते हैं। तो learning का इतना ही था। अगर ये नोट्स के लिए आपके काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी वीडियो, ठीक है, तो आप बीएड जितने भी टीचिंग है उसके लिए आप प्लीज़ आप वीडियो को पॉज कर करके आप देख सकते हो, आप पूरी चीज़ों को समझ सकते हो, है ना। तो इस वीडियो को अच्छा अगर लगा होगा तो वीडियो को आप शेयर करना, ठीक है। तो थैंक यू।